neet 2025 की आप तैयारी कर रहे हैं और अगर आप लोगों को पता नहीं है कि पिछले 10 सालों का क्या ट्रेंड है नीट का, तो बेटा शायद आपकी तैयारी में ज़रूर कुछ ना कुछ कमी रह जाएगी। तो मेरा नाम है आदर्श राय एंड मैं स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का InfinityLearn_NEET बाय श्री चैतन्य में। और यहां हम लेकर आए हैं आप लोगों के सामने जो काम आप लोगों ने किया है, नहीं किया है, बट हाँ यहाँ पे मैं आप लोगों की बहुत अच्छा ट्रेंड बताने वाला हूं physics का कैसा रहा है पिछले 10 सालों का, और वो जानना बहुत ज़रूरी भी है क्योंकि उससे हम कुछ बहुत अच्छा आउटकम ले सकते हैं और साथ ही साथ ये भी आ, कोशिश हम कर सकते हैं कि neet 2025 का एक प्रिडिक्टर सीक्वेंसिंग बता पाए कि यार किस चैप्टर से कितने सवाल एक्सपेक्टेड हैं। ओके, तो शुरू करते हैं हमारे Trend Analysis को। अब सबसे पहले मैंने पुराने पिछले 10 सालों को तीन सेक्शंस में बांटा है। सबसे पहला सेक्शन है मेरा 2015 से 19 के बीच का। 2015 का वो साल था जब AIPMT का पेपर लीक हुआ था और उसके बाद नीट के पेपर बनने लग गए थे, राइट। सो 2015 से 2019 में नीट का जब पेपर बन रहा था, जब ऑफिशियली नीट आया था, इस दौरान यार पेपर काफी अच्छे लेवल के बनते थे। ये वो पीरियड था जब अगर आप 530, 540, 550 भी लाते थे आउट ऑफ 720, आप मान के चलिए आपको एक जीएमसी मिल जाता था। ये वो पीरियड था। neet 2016 तो one of the toughest paper आज तक बना है, ना ही बस नीट में बल्कि जेई में भी। जेई एडवांस 2016 का one of the toughest paper था आज तक जो क्रिएटेड है। सो, इस समय physics काफी टफ पोर्शन में आती थी और एक जो एक फियर रहता था physics का वो इन ईयर्स में काफी ज्यादा रहता था। बट क्योंकि कट ऑफ कम रहता था 530, 540, 550, बहुत सारे स्टूडेंट्स बहुत पोर्शन ऑफ physics को इग्नोर कर देते थे। कुछ पोर्शन जैसे मोस्टली ट्वेल्थ को फोकस में रखते थे और ट्वेल्थ फोकस करके ही वो अराउंड पच्चीस तीस सवाल कर लेते थे आराम से और उनका सिलेक्शन भी हो जाता था। बॉटनी, जूलॉजी, केमिस्ट्री वो बढ़िया रखते थे, ठीक है। तो ये तो हिसाब किताब था physics का। अब क्या हिसाब किताब वैसा होने वाला है? अगर आप मेरे से पूछें तो बहुत कम चांस है। आ, इस साल जिस हिसाब का कट ऑफ शूटअप हुआ है उसके बाद काफी ये स्पेक्यूलेशंस बहुत लोगों के द्वारा हो रही थी कि physics का पेपर अब काफी टफ आएगा। बट पॉइंट ये है, देखो, minister of education, even NTA और जो भी हायर अथॉरिटीज हैं, उनका एक चीज तो सेंस बनाता है कि वो पेपर पूरी कोशिश करेंगे वैसा बनाने की जो कि पैन इंडिया बेसिस पे हर एक स्टूडेंट जो कोचिंग जाता हो या ना हो सब उस पेपर को दे पाए, यानी वो एनसीईआरटी सेंट्रिक रहेगा और यानी वो बोर्ड से मिलता जुलता रहेगा। कुछ सवाल जरूरत बिल्कुल हो सकते हैं जिनका लेवल अच्छा हो, बट मोस्टली अगर पेपर की बात करोगे तो इस दौरान का पेपर शायद नहीं बनेगा, इतना टफ पेपर नहीं बनेगा। नेक्स्ट बात करूं मैं 20 से लेकर 22 के बीच में, तो यहां पे न्यूमेरिकल्स, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आए थे, बट हां टफर से मॉडरेट लेवल में आपका डिफिकल्टी शिफ्ट हो गया था।
क्वेश्चंस नो डाउट तब भी बहुत अच्छे होते थे, बट हाँ उतने टफ नहीं थे जितने इस दौरान पूछे जाते थे, ठीक है। तो क्वेश्चंस यहां पे भी मीडियोकर लेवल, मॉडरेट लेवल के थे। ये 2020 से 22 का बता दिया मैंने, ठीक है। अब बात करते हैं लास्ट दो ईयर की, यानी 2023 और 2024 की। इस पेपर को मैं इजी टू मॉडरेट की रेंज में कैटेगराइज करूंगा, जिसमें जो टेंजेंट है या जो आपका मार्कर है वो टुवर्ड्स इजी ज्यादा स्विच करेगा। और यही बहुत बड़ा रीजन भी है। देखिए botany zoology as it is ही आ रही है, उसमें कोई बहुत मेजर वेरिएशन नहीं होंगे, ना ही केमिस्ट्री में, बट physics में इतना मेजर वेरिएशन हार्ड से मॉडरेट से इजी आने की वजह से एक बहुत बड़ा रीजन है कि क्यों आपका जो कट ऑफ है वो भी शूट अप हो गया। तो ये तो हो गया पेपर का एनालिसिस। अब 2025 का एनालिसिस अगर आप बात करें तो देखिए हाई चांसेस है कि वो इस रेंज में ही रहेगा, वो इजी टू मॉडरेट के रेंज में ही रहेगा, जहां पे जो आपका मार्कर है वो टुवर्ड्स इजी ना होकर टुवर्ड्स मॉडरेट रहेगा, यानी रहेंगे कुछ क्वेश्चंस बढ़िया वाले, अच्छे लेवल के रहेंगे। ऐसा नहीं है कि सारे इजी आ जाएंगे, लेकिन हाँ अधिकतम क्वेश्चन रहेंगे इजी टू मॉडरेट वाले जोन में। अब इससे क्या है, इससे ये पॉइंट है कि क्या कट ऑफ बहुत ज्यादा गिर जाएगा। देखो कट ऑफ बहुत ज्यादा शायद में भी ना गिरे और इस रेंज में रहे। अब अगर इस रेंज में रहेगा सर तो हाहाकार मच जाएगा, साढ़े छह सौ का सेफ स्कोर अगर रहेगा तो, तो बहुत दिक्कत है। तो मेरा एक्सपेक्टेशन ये है कि यार अभी जैसे एनटीए ने जेई में कुछ चेंजेस लाए, सेक्शन भी हटा दिया, वैसे NEET में भी कुछ चेंजेस एक्सपेक्टेड हैं। हो सकता है पेपर लेवल बढ़ा दे, सीबीटी बेस कर दे। आ, अभी तो मैं जैसे आपको नेक्स्ट स्लाइड में ये बताऊंगा कि हर एक चैप्टर से एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस कितने हैं, करेक्ट। तो ये भी हो सकता है सेक्शन भी यहां से भी रिमूव कर दे, एक तो ये। दूसरा क्वेश्चंस के लेवल के बारे में कुछ बताएं कि यार अब पेपर देखिए एनसीईआरटी से लिमिटेड रहेगा बट बाहर से भी आ सकता है, there can be anything, but अभी तक के हिसाब से जब तक कोई मेजर अनाउंसमेंट नहीं आई एनटीए से तब तक हिसाब किताब बता रहा हूं। तो मेरा एक्सपेक्टेशन तो यही है कि जिस हिसाब का पेपर तेईस चौबीस में बना है उसी लेवल का रहेगा, बट थोड़ा सा और अपलिफ्टेड, थोड़े मॉडरेट क्वेश्चंस और आएंगे। और अगर ये समझ में आ चुका है तो इन ट्रेंड से आपको ये एक बहुत अच्छा हम आउटकम भी निकाल सकते हैं। देखो ये डिफिकल्टी लेवल से तो कोई आउटकम नहीं निकाल सकते, यहाँ पे तो यही डिफिकल्टी लेवल है, बट जो एक मेजर आउटकम मैं निकाल सकता हूँ इन दस साल में वो है चैप्टर वाइज इंक्लिनेशन क्या रहा है, कौन से चैप्टर से ज्यादातर सवाल पूछे गए हैं। और ये आप लोगों के सामने ऑन एन एवरेज दिए गए हैं, हर एक चैप्टर और उनसे ऑन एन एवरेज कितने सवाल हैं। तो यूनिट्स एंड मेजरमेंट से सालाना आप दो साल दो सवाल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Motion in a straight line and plane से दो से तीन सवाल के बीच में रेंज करता है। लॉज ऑफ मोशन काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर और इससे हमेशा चार के आसपास सवाल एक्सपेक्टेड रहते ही रहते हैं। Work energy power on the other hand दो सवाल। System of particle rotational motion से भी चार सवाल रहते ही हैं।
तो रोटेशनल इतना बड़ा और लॉज ऑफ मोशन उतना बड़ा भी नहीं, लेकिन तब भी मैच करता है। ऑसिलेशन एंड वेव से दो सवाल रहते हैं जिसमें वेव से ज्यादा चांसेस रहते सवाल आने के। ग्रेविटेशन वेरी इंपॉर्टेंट, ग्रेविटेशन भी छोटा सा चैप्टर है बट दो सवाल इससे भी आते ही हैं, इसमें तीन भी जा सकते हैं। हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स, थर्मोडायनेमिक्स से भी काफी सवाल आते हैं जिसमें चार सवाल रहते हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स एंड इलेक्ट्रिसिटी जो कि आपका क्लास ट्वेल्थ का है, जिसमें electric field and charges, electrostatic potential and capacitance और इलेक्ट्रिसिटी, तीनों चैप्टर, उससे अराउंड आप मान के चलिए बारह सवाल समथिंग अराउंड रहेंगे। मैग्नेटिज्म की अगर मैं बात करूं तो मैग्नेटिज्म से चार सवाल, ऑप्टिक्स, रे और वेव से छह सवाल और मॉडर्न फिजिक्स से छह सवाल रहते हैं। इसका प्लीज स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसका एक एक्सपेक्टेड लगा के चलिए कि ये मेरा एक्सपेक्टेशन है। टोटल आप देखेंगे टोटल पचास सवाल हैं यहाँ पे, अभी तक मैं यही मान के चल रहा हूँ, कोई चेंजेस नहीं है, तो इस साल भी आपको पचास सवाल ही आएंगे। तो मेरा एक्सपेक्टेशन ये है कि इनकी वैरायटी, इनका डिस्ट्रीब्यूशन कुछ इस तरीके का रहेगा। अब इसमें से आप पिक कर सकते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर्स जो कि इजी भी है, जैसे मॉडर्न फिजिक्स काफी इजी है, आप बिल्कुल स्किप नहीं कर सकते। इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स बिल्कुल नहीं छोड़ सकते हो, ऑप्टिक्स बिल्कुल नहीं छोड़ सकते हो, उसके बाद थर्मोडायनेमिक्स बिल्कुल नहीं छोड़ सकते हो, ग्रेविटेशन क्योंकि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से काफी मिलता जुलता उसको नहीं छोड़ सकते, लॉज ऑफ मोशन बिल्कुल नहीं छोड़ सकते, ये बिल्कुल नहीं छोड़ सकते, ये नहीं छोड़ सकते क्योंकि ये काफी ईजी है। रोटेशन में चलो दिक्कत भी आ जाए तो रोटेशन का कुछ पोर्शन हम करके ही रहेंगे। तो ये आपके सामने मैंने एनसर्कल्ड कुछ मेजर इंपॉर्टेंट topics कर दिए, इनको भी आप कर लेते तो बाकी जो चीजें छूट रही हैं ठीक है उनमें थोड़ा थोड़ा कर सकते हैं अगर आप लोगों को दिक्कत ना हो, वरना मेरा तो कहना है आप सारी चीजें ट्राई करें। ओके, तो प्लीज इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका एक दिमाग में एक फ्रेमवर्क रखिए, आपकी प्रिपरेशन में काफी हेल्प करेगा। कहीं पे आप किसी चैप्टर में प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो प्लीज इस वेटेज को याद रखेंगे तो जेन्युइनली आपको लगेगा कि ठीक है। जैसे मैं, मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो मेरे पेड बैच में, उनके साथ जब वन टू वन कनेक्ट करता हूँ तो मैं पूछता हूँ कौन से चैप्टर में किस टॉपिक में कहाँ दिक्कत आ रही है, टेस्ट के हिसाब से बताओ, या मैं एनालाइज खुद करता हूँ उनका टेस्ट रिजल्ट देख के। तो मैं बहुत लोगों को ये भी अवॉइड बताता हूँ कि यार आप कौन सी चीज़ अवॉइड भी कर सकते हो, जिनका वेटेज नहीं होना अवॉइड करो, बिना मतलब सरदर्दी लेने का कोई मतलब नहीं है कि समझ में आ रहा है नहीं तब भी खींचे जा रहे हैं कि यार हाँ उसको पढ़ना पड़ेगा, उसमें दिक्कत है, ये है, उसे डिमोटिवेट और हो रहे हो, ठीक है। तो आप इसके हिसाब से अपना एक एनालिसिस बिल्कुल बना सकते हो। ओके, और इससे भी ज़्यादा अच्छा एनालिसिस आप बना सकते हो। टेस्ट सीरीज देखिए जो अभी फ्लैट फिफ्टी परसेंट ऑफ पे चल रही है, टू ट्रिपल नाइन पे आपको कोड लगाना पड़ेगा यूट्यूब फिफ्टी ऑफ। वेबसाइट ऐप दोनों पे आपको ये टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। हर एक सीरियस एस्पिरेंट को इस टेस्ट सीरीज में एनरोल करना चाहिए क्योंकि आप श्री चैतन्य के वो टॉपर बच्चों के साथ इन हाउस रैंकिंग के साथ आपको रिजल्ट मिलेगा जो कि आपको ये बताएगा कि यार आप कहाँ स्टैंड कर रहे हो नेशनल लेवल पे। ओके, इन्फिनिटी लर्न की आप ऐप स्टोर और प्ले स्टोर दोनों से डाउनलोड कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी ऐप है, आपकी प्रिपरेशन में काफ़ी मदद करेगी। अगर वीडियो में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन लगी तो ज़रूर लाइक करिएगा और बिल्कुल बताइएगा कमेंट में अगर आपको कुछ लगता है मैं नहीं बोल पाया या आप उसमें ऐड करना चाहते हैं तो बाकियों का भला हो जाएगा, ज़रूर कमेंट करिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care all of you.